Hello students, welcome to today's class. तो आज के इस वीडियो में हम कंप्लीट करेंगे Chapter 8 के जो भी टॉपिक्स बचे हैं। आज के इस वीडियो में हम Chapter 8 को फिनिश कर देंगे, ठीक है। तो इस चैप्टर के जो भी टॉपिक बचे हैं उनको डिस्कस कर लेते हैं। और अगर आप लोगों ने इस चैप्टर के बाकी जो पार्ट है वो नहीं देखी है, इस चैप्टर पर ऑलरेडी मैं part 1, part 2 and part 3 बना चुका हूँ। तो अगर आप लोगों ने नहीं देखे तो चेक कर लेना। आप लोगों को उन वीडियोज़ के लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो आप लोग चेक कर लेना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को और डिस्कस करते हैं जो भी टॉपिक बचे हैं उनको, ठीक है। तो लास्ट वीडियो को हमने यहाँ पे एंड करा था, हम डिस्कस करने वाले थे कॉम्प्लीमेंट ऑपरेटर को, ठीक है। तो चलिए इसको डिस्कस करते हैं। तो इसको बिटवाइज नॉट ऑपरेटर भी बोलते हैं और इसका सिंबल जो है वो ये होता है, ठीक है। तो इस ऑपरेटर का क्या काम होता है, देखिए, the complement operator inverts the value of each bit of the operand. तो कॉम्प्लीमेंट ऑपरेटर जो होता है वो आपकी जो वैल्यू होती है बिट की उनको इन्वर्ट कर देता है। मतलब जीरो होगी तो वन कर देगा और वन होगी तो उसको जीरो कर देगा, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे टेबल में देखिए, जीरो है तो वन हो जा रहा है और वन है तो जीरो हो जा रहा है। तो सपोज आप एंटर करते हैं 12 और आप अप्लाई कर देते हैं नॉट ऑपरेटर, जैसे कि हम बिटवाइज कॉम्प्लीमेंट ऑपरेटर भी बोलते हैं, ठीक है। इसका सिंबल ये होता है, टिल्ड का जो साइन होता है, ओके। तो जो रिजल्ट होगा वो क्या आएगा, वो आपका आएगा माइनस थर्टीन। किस तरीके से आएगा देखिए, यहाँ पे 12 की जो बाइनरी रिप्रेजेंटेशन होती है वो ये होती है, ठीक है। अब अगर 12 पे हम लगाएंगे कॉम्प्लीमेंट ऑपरेटर तो आपका आ जाएगा माइनस थर्टीन, और माइनस थर्टीन को बिन फंक्शन की हेल्प से चेक करेंगे आप बाइनरी में तो ये नंबर मिल जाएगा। तो ये जो है बाइनरी रिप्रेजेंटेशन है इस माइनस थर्टीन की। इसको और क्लियरली यहाँ पे समझ लीजिए। देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, जो 12 है इसको मैंने लिख लिया है बाइनरी में, जो हमारा 12 था ये नंबर आया था तो इसको यहाँ पे बाइनरी में लिख लिया है और यहाँ पे लिखा है मैंने 8 बिट में करके, ठीक है। तो जब इस नंबर पर कॉम्प्लीमेंट ऑपरेटर अप्लाई होगा तो क्या होगा, जो डिजिट है वो रिवर्स हो जाएंगी, जहाँ जीरो होगा वहाँ वन हो जाएगा और जहाँ वन होगा वहाँ जीरो हो जाएगा। तो देखिए जीरो है तो वन हो गया है, जीरो है तो वन हो गया है, और यहाँ पे वन है तो जीरो हो गया है, यहाँ पे वन है तो जीरो हो गया है, और बाकी सारे जीरो हैं तो यहाँ पे सब में वन हो गया है, ठीक है। अब देखिए ये जो नंबर आया है बन के, ये जो है टूज कॉम्प्लीमेंट रिप्रेजेंटेशन है माइनस थर्टीन की। माइनस थर्टीन जो नंबर है इसकी टूज कॉम्प्लीमेंट रिप्रेजेंटेशन है। एक होता है आपका वंस कॉम्प्लीमेंट और एक होता है टूज कॉम्प्लीमेंट। तो ये टूज कॉम्प्लीमेंट रिप्रेजेंटेशन है माइनस थर्टीन की। किस तरीके से मैं दिखा देता हूँ आपको टूज कॉम्प्लीमेंट किस तरीके से निकालते हैं। देखिए माइनस थर्टीन था तो माइनस थर्टीन के लिए बाइनरी नंबर ये आया था, तो ये लिख लिया मैंने यहाँ पे और इसको भी लिखा है 8 बिट में कन्वर्ट करके, ठीक है। अब टूज कॉम्प्लीमेंट को निकालने के लिए सबसे पहले निकालते हैं वंस कॉम्प्लीमेंट। तो वंस कॉम्प्लीमेंट निकालने के लिए क्या करते हैं, जो बाइनरी नंबर है उसकी डिजिट को फ्लिप कर देते हैं। फ्लिप का मतलब है जहाँ जीरो है वहाँ वन कर देते हैं और जहाँ वन है वहाँ जीरो कर देते हैं। तो देखिए वन है तो जीरो हो गया, जीरो है तो वन हो गया, वन है तो जीरो हो गया, वन है तो जीरो हो गया, और ये चार जीरो है तो इनकी जगह वन हो गया। तो ये आ गया है हमारा वंस कॉम्प्लीमेंट फॉर्म। तो इस तरीके से आप निकाल सकते हैं किसी भी नंबर का वंस कॉम्प्लीमेंट, ओके। अब टूज कॉम्प्लीमेंट निकालने के लिए क्या करेंगे, जो भी हमारे पास में नंबर आया है उसमें प्लस कर देंगे वन। तो देखिए यहाँ पे जब प्लस करेंगे वन तो क्या हो जाएगा हमारा आउटपुट, यहाँ पे देखिए जीरो एंड वन वन हो जाएगा, यहाँ पे वन रहेगा, बाकी सारे डिजिट जो है वो ऐसी रहेंगी, सिर्फ जो पहली डिजिट है वो चेंज हो जाएगी। तो हमारा जो फाइनल आउटपुट होगा वो ये आ जाएगा, ठीक है।
तो देखिए जो फाइनल नंबर आया हमारे पास में टूज कॉम्प्लीमेंट कैलकुलेट करने के बाद, वो हमारा देखिए इससे मैच कर गया है, ठीक है। तो इसीलिए मैंने यहाँ पे बोला था ये टूज कॉम्प्लीमेंट रिप्रेजेंटेशन है इस माइनस थर्टीन की। तो बिटवाइज कॉम्प्लीमेंट ऑपरेटर का यही काम होता है, जो भी आप नंबर देते हैं वो उसकी कॉम्प्लीमेंट फॉर्म को प्रिंट कर देता है। ओके, आई होप आपको समझ में आ गया होगा किस तरीके से ये वर्क करता है। तो आई थिंक इसको प्रैक्टिकल करके दिखाने की जरूरत नहीं है। जिस नंबर का भी आपको कॉम्प्लीमेंट फॉर्म निकालना है बस उसके आगे आप कॉम्प्लीमेंट ऑपरेटर का साइन लगा देंगे, उसकी कॉम्प्लीमेंट फॉर्म ये बता देगा। बाइनरी में चेक करना चाहते हैं तो बिन के साथ करेंगे, अदरवाइज आप डायरेक्टली इस तरीके से कर देंगे। अब डिस्कस करते हैं नेक्स्ट ऑपरेटर को, जो कि है बिटवाइज लेफ्ट शिफ्ट। तो बिटवाइज लेफ्ट शिफ्ट का जो साइन होता है वो ये होता है, ठीक है। तो इसका काम क्या होता है, देखिए सपोज कि आपके पास में एक वेरिएबल है जिसकी वैल्यू 15 है, ठीक है। तो अगर आप इस तरीके से लिखते हैं ए लेफ्ट शिफ्ट 2, तो इसका आउटपुट क्या आएगा, देखिए इसका आउटपुट आएगा 60। क्यों आएगा 60 आउटपुट, देखिए ये जो लेफ्ट शिफ्ट ऑपरेटर है ये किस तरीके से वर्क करता है, देखिए ये पहले कन्वर्ट करेगा इसको बाइनरी में। बाइनरी में देखिए क्या हो जाएगा, जो 15 है वो क्या हो जाएगा, वो देखिए आपका हो जाएगा ये नंबर, ठीक है, ये नंबर हो जाएगा जिसको कि मैंने यहाँ पे 8 बिट में करके लिख दिया है। ओके, तो ये नंबर हो जाएगा। तो जब आप इस तरीके से लिखेंगे ए लेफ्ट शिफ्ट 2, तो इसका मतलब यह है कि लेफ्ट में से दो बिट्स को यहाँ से हटा दो, ये जो दो बिट होंगे इनको ये हटा देगा और लास्ट में यहाँ पे टू बिट्स को ऐड कर देगा। किस तरीके से करेगा देखिए इसको, देखिए इस तरीके से मैंने लिख लिया है ये, ठीक है। जो 15 था उसकी जो बाइनरी डिजिट थी वो मैंने इस तरीके से लिख दी है, ठीक है। अब जब इसको लेफ्ट शिफ्ट 2 किया जाएगा तो देखिए क्या हो जाएगा, यहाँ पे इस तरीके से डिजिट हो जाएंगी। ये डिजिट किस तरीके से होंगी देखिए यहाँ पे ये क्या करेगा, जो पहला जीरो है इसको यहाँ से हटा देगा, ठीक है, सेकंड जीरो को भी यहाँ हटा देगा, मतलब कि अलग निकाल देगा इससे। और जो थर्ड डिजिट है उसको इस वाले बॉक्स में लेगा एंड इसको इस बॉक्स में ले लेगा, इस नंबर को इस बॉक्स में ले लेगा, इस वाले को इस बॉक्स में, इसको इस बॉक्स में एंड इसको इस बॉक्स में, और यहाँ पे जो बॉक्स बचेंगे वहाँ पे दो जीरो लगा देंगे, ठीक है। इस तरीके से जीरो ऐड हो जाएंगे। तो इस तरीके से लेफ्ट शिफ्ट 2 हो गया है, मतलब दो डिजिट यहाँ से हट गई हैं। तो ये जो नंबर आया है ये इक्विवेलेंट है इस नंबर के, जो कि हमारा 60। अगर आप इस नंबर को डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे तो आपको 60 मिल जाएगा। ओके, तो इस तरीके से आपका लेफ्ट शिफ्ट ऑपरेटर वर्क करता है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं राइट शिफ्ट की। तो देखिए राइट शिफ्ट का सिंबल जो है वो ये होता है, ठीक है। और ये किस तरीके से वर्क करता है देखिए, सपोज कि वेरिएबल है ए जिसकी वैल्यू 15 है, ठीक है। और अगर आप इस पर राइट शिफ्ट करेंगे, सपोज कि आपने करा राइट शिफ्ट 2, तो यहाँ पे क्या होगा, जो आउटपुट होगा वो 3 आएगा। किस तरीके से आएगा देखिए, 15 को कन्वर्ट करेंगे बाइनरी में तो ये आ जाएगा, ठीक है। इसको लिख लेते हैं इस तरीके से, यहाँ लिख लिया मैंने। और जब इसको राइट शिफ्ट 2 किया जाएगा तो क्या हो जाएगा देखिए, ये नंबर हो जाएगा। किस तरीके से होगा देखिए, ये जो नंबर है यहाँ से हट जाएगा, इस तरीके से चला जाएगा बाहर, और ये नंबर भी हट जाएगा, इस तरीके से बाहर चला जाएगा, क्योंकि हम राइट शिफ्ट 2 कर रहे हैं, ठीक है। इसके बाद में ये नंबर यहाँ पे आ जाएगा, ये वाला यहाँ पे आ जाएगा, ये वाला जीरो इधर आ जाएगा, ये जीरो यहाँ पे आ जाएगा, और ये वाला जीरो यहाँ आ जाएगा, और ये जीरो यहाँ पे आ जाएगा, और जो जगह बचेगी वहाँ पर दो जीरो अप्लाई हो जाएंगे।
तो ये जो नंबर आया है ये इक्विवेलेंट है इस थ्री के। अगर आप इसको कन्वर्ट करेंगे डेसिमल में तो आपको थ्री मिल जाएगा। तो इस तरीके से राइट शिफ्ट ऑपरेटर वर्क करता है। ओके, तो चलिए इसको प्रैक्टिकली दिखा देता हूँ करके। देखिए यहाँ पे करता हूँ, मैं करता हूँ यहाँ पे फिफ्टीन और मैं करता हूँ इसको लेफ्ट शिफ्ट, ठीक है, टू कर देता हूँ तो मेरा आउटपुट आएगा सिक्सटी। ये देखिए सिक्सटी आ गया। अब मैं करता हूँ राइट शिफ्ट, देखिए फिफ्टीन राइट शिफ्ट टू, एंटर करता हूँ तो देखिए यहाँ पे थ्री आ गया है। ओके, तो आई होप आप लोगों को left shift and right shift operator भी समझ में आ गए होंगे। तो अब हमने डिस्कस कर लिए सारे बिटवाइज ऑपरेटर, आई होप आपको समझ में आ गए होंगे। अब बात करते हैं नेक्स्ट टाइप के Operators की, जो कि है Identity ऑपरेटर। तो Identity ऑपरेटर क्या होते हैं, देखिए identity operator are used to determine whether the value of a variable is of a certain type और नॉट। मतलब क्या है, Identity ऑपरेटर जो होते हैं वो चेक करते हैं किसी वेरिएबल में पर्टिकुलर टाइप की वैल्यू है या नहीं है, ठीक है। तो Python में कौन-कौन से Identity ऑपरेटर होते हैं, देखिए तो Python में ये दो Identity ऑपरेटर होते हैं, पहला है इज, सेकंड है इज नॉट. तो इज जो ऑपरेटर है वो इवेल्युएट होता है ट्रू। कब होता है ट्रू? जब इसके दोनों साइड में जो वेरिएबल है वो आपके सेम वैल्यू को पॉइंट कर रहा हो, मतलब कि सेम ऑब्जेक्ट को पॉइंट कर रहे हो, तब आपका ये ट्रू होगा, अदरवाइज फॉल्स होगा, ठीक है। अब बात करते हैं इज नॉट की। तो इज नॉट जो है वो आपको आउटपुट देता है फॉल्स, जब इसके दोनों साइड में जो वेरिएबल हैं उनकी वैल्यू सेम हो, मतलब वो दोनों सेम ऑब्जेक्ट को पॉइंट कर रहे हो, तो ये आपको फॉल्स देगा। जबकि इज जो था वो आपको ट्रू दे रहा था, लेकिन ये जो है इसके अपोजिट है, ये आपको फॉल्स रिजल्ट देगा। अगर वो वेरिएबल डिफरेंट ऑब्जेक्ट को पॉइंट कर रहे होंगे तो ये ट्रू करेगा, और सेम ऑब्जेक्ट को पॉइंट कर रहे होंगे तो ये फॉल्स देगा। ओके, इसको एग्जाम्पल की हेल्प से समझ लेते हैं। देखिए सपोज कि यहाँ पे एक वेरिएबल लिया ए जिसकी वैल्यू टेन है, और एक वेरिएबल लिया बी जिसकी वैल्यू टेन है, एंड एक वेरिएबल और लिया सी, इसकी वैल्यू भी टेन है, लेकिन ये स्ट्रिंग टाइप की है, ठीक है। अब यहाँ पे लिखते हैं इस तरीके से ए इज बी, तो आउटपुट क्या आएगा, तो आउटपुट आएगा आपका ट्रू, ठीक है। देखिए ट्रू आ रहा है। और अगर यहाँ पे करते हैं ए इज सी तो आउटपुट आएगा फॉल्स। तो देखिए इसमें ट्रू और इसमें फॉल्स क्यों आ रहा है, चलिए मैं इसको समझाता हूँ आपको। तो देखिए जैसे हम ये वेरिएबल क्रिएट करेंगे इस तरीके से ए इक्वल टेन, तो कंप्यूटर के मेमोरी में क्या होगा, एक वेरिएबल बन जाएगा इस तरीके से, एक बॉक्स बन जाएगा और इसको कुछ एड्रेस मिलेगा। सपोज कि इसको एड्रेस मिल गया ये, ठीक है, एक मेमोरी लोकेशन मिलती है इसको, मेमोरी में एक एड्रेस मिल जाता है, ठीक है, इस तरीके से एड्रेस मिल गया। ओके, अब जैसे सेकंड वेरिएबल बनाएंगे, करेंगे बी इक्वल टेन, तो क्या होगा, एक बॉक्स और बन जाएगा इस तरीके से बी इक्वल टेन। ओके, और इसको भी मेमोरी लोकेशन मिलेगी। अब ऐसा नहीं होगा कि इसको जो मेमोरी लोकेशन मिले वो अलग मिले। क्यों नहीं मिलेगी अलग? क्योंकि देखिए ये भी पॉइंट कर रहा है टेन को और ये भी पॉइंट कर रहा है टेन को, तो दोनों के जो ऑब्जेक्ट हैं वो सेम है, तो इसीलिए यहाँ पे इसको दूसरी मेमोरी लोकेशन नहीं दी जाएगी, जो लोकेशन इसकी है वही इसको दी जाएगी, मतलब कि मेमोरी लोकेशन शेयर हो जाएगी। तो जो इसका एड्रेस है वो इसको भी मिल जाएगा इस तरीके से, ठीक है। दोनों के जो एड्रेस होंगे वो सेम होंगे, मतलब कि मेमोरी लोकेशन को ये शेयर करेंगे दोनों आपस में। जो ऑब्जेक्ट है वो दोनों के पास में सेम है, इसीलिए यहाँ पे मेमोरी लोकेशन शेयर हो जाएगी।
तो इसीलिए यहाँ पे जो आउटपुट आ रहा था वो ट्रू आ रहा था, क्योंकि ए एंड बी जो है दोनों सेम ऑब्जेक्ट को पॉइंट कर रहे हैं, ठीक है। तो अब बात करते हैं इसकी कि यहाँ पे फॉल्स क्यों आया। तो यहाँ पे जो फॉल्स है वो इसलिए आया क्योंकि जैसे ही आप सी इक्वल टेन करते हैं तो क्या होगा, इस केस में भी मेमोरी में एक वेरिएबल क्रिएट होगा इस तरीके से, ठीक है। और इसको जो है एड्रेस अलग मिलेगा। क्यों मिलेगा? क्योंकि यहाँ पे जो वैल्यू है, जो ऑब्जेक्ट है वो डिफरेंट टाइप का है। यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट है वो स्ट्रिंग टाइप का है, इसीलिए यहाँ पे जो एड्रेस असाइन होगा वो अलग होगा। अगर यहाँ पे भी वैल्यू इंटीजर टाइप की होती तो इसको भी सेम एड्रेस मिल जाता, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे फॉल्स आया था क्योंकि ये सेम ऑब्जेक्ट को पॉइंट नहीं कर रहा है। ओके, आई होप आपको समझ में आ गया होगा इस ऑपरेटर किस तरीके से वर्क करता है। अब बात करते हैं इज नॉट की। तो इज नॉट में क्या होता है, देखिए ये इसका अपोजिट है। जब दोनों सेम ऑब्जेक्ट को पॉइंट कर रहे होंगे तो फॉल्स आएगा। देखिए यहाँ पे दिखाता हूँ मैं, ए इज नॉट बी मतलब क्या है, ए जो है बी नहीं है, मतलब दोनों सेम ऑब्जेक्ट को पॉइंट नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ पे ये फॉल्स हो जाएगा क्योंकि दोनों जो है सेम ऑब्जेक्ट को पॉइंट कर रहे हैं, तो इसीलिए जो आउटपुट आएगा इसका फॉल्स आएगा, ठीक है। और अगर इस तरीके से लिखेंगे ए इज नॉट सी तो ट्रू हो जाएगा क्योंकि दोनों जो है वो सेम ऑब्जेक्ट को पॉइंट नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो आ जाएगा आपका ट्रू। तो चलिए इसको प्रैक्टिकली करके दिखा देता हूँ आपको। देखिए यहाँ पे करता हूँ मैं, मैं लिखता हूँ यहाँ पे A equal ten, B equal ten and कर देता हूँ सी इक्वल टेन। ये मैंने स्ट्रिंग में दिया है, ठीक है। अब मैं यहाँ लिखता हूँ ए इज बी, ठीक है। एंटर करूँगा तो ट्रू हो जाएगा और मैं करता हूँ ए इज सी तो फॉल्स आएगा, देखिए। और अगर करता हूँ ए इज नॉट बी तो फॉल्स आएगा, देखिए फॉल्स आ रहा है। और करता हूँ मैं ए इज नॉट सी तो ट्रू आ रहा है, ठीक है। तो देखिए मैं इन तीनों वेरिएबल का आपको एड्रेस भी दिखा देता हूँ किस किस तरीके से इन्हें लोकेशन मिली है और क्या क्या लोकेशन मिली है। देखिए यहाँ पे दिखाता हूँ मैं आपको। इसके लिए लिखता हूँ मैं यहाँ पर आईडी और मैं लिख देता हूँ ए। आईडी एक फंक्शन होता है जिसके हेल्प से आप किसी वेरिएबल की लोकेशन को पता कर सकते हैं, ठीक है। तो मैंने लिखा आईडी, तो इसकी जो आईडी होगी वो बता देगा क्या आईडी मिली है इसको। ओके, तो मैं यहाँ पे करता हूँ एंटर, देखिए ये आईडी मिली है इसको, मतलब मेमोरी में ये एड्रेस मिला है इसे, ठीक है। अब करता हूँ आईडी बी, तो देखिए इसकी जो आईडी आएगी वो भी सेम आएगी। एंटर करता हूँ तो देखिए दोनों की जो आईडी है वो सेम है, चेक कीजिए आप लोग, बिल्कुल सेम है, ठीक है। अब मैं करता हूँ सी की चेक, है लिखता हूँ आईडी एंड लिखता हूँ सी और मैं करता हूँ एंटर, तो देखिए सी की जो आईडी आई है वो डिफरेंट है, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा अब। तो आई होप आप लोगों को Identity Operator भी समझ में आ गए होंगे। अब बात करते हैं नेक्स्ट टाइप के ऑपरेटर की, जो कि है Membership Operator. तो Membership Operator जो होते हैं वो चेक करते हैं कोई भी वैल्यू को कि पर्टिकुलर सीक्वेंस में है या नहीं है। किसी भी पर्टिकुलर सीक्वेंस में कोई वैल्यू चेक करनी है तो उसके लिए यूज़ करते हैं Membership Operator. देखिए कौन कौन से Membership Operator होते हैं।
तो ये दो Membership Operator होते हैं इन नॉट इन। तो इनमें क्या होता है, इनमें आपको आउटपुट ट्रू तब मिलता है जब कोई वैल्यू किसी सीक्वेंस में होती है, मतलब कोई वैल्यू किसी सीक्वेंस में है तो ये आपको आउटपुट दे देगा ट्रू, अगर उस सीक्वेंस में नहीं होगी तो देगा फॉल्स। ओके, अब बात करते हैं नॉट इन की। तो नॉट इन में क्या होता है, कोई वैल्यू अगर किसी सीक्वेंस में नहीं होती है तो ये आपको आउटपुट देता है ट्रू, और अगर वैल्यू उसमें सीक्वेंस में है तो आउटपुट देगा फॉल्स। ठीक है, कह सकते हैं इसका अपोजिट है। ओके, तो इन दोनों को एग्जाम्पल की हेल्प से समझिए। देखिए यहाँ पे ए इक्वल फाइव है, बी इक्वल सेवन है, एंड यहाँ पे देखिए एक लिस्ट बना रखी है मैंने, इस लिस्ट में कुछ वैल्यूज़ हैं। ठीक है, ये वैल्यूज़ दे रखी हैं। अब मैं यहाँ पे करता हूँ इस तरीके से, देखिए ए इन लिस्ट वन, तो इसका मतलब क्या है, ए की जो वैल्यू है वो लिस्ट वन में है या नहीं है। तो ए की वैल्यू फाइव है तो लिस्ट वन में फाइव है, तो इसका आउटपुट आ जाएगा ट्रू। देखिए यहाँ पे आउटपुट आएगा ट्रू। ठीक है, और अगर मैं इस तरीके से लिखता हूँ, देखिए बी इन लिस्ट वन, तो बी की वैल्यू है सेवन, तो लिस्ट वन में नहीं है तो आउटपुट आएगा फॉल्स। ठीक है, और अगर आप इन दोनों जगह लगा देते हैं नॉट इन, इनकी जगह नॉट इन लगा देते हैं तो यहाँ पे मिलेगा फॉल्स और यहाँ पे मिलेगा ट्रू। ठीक है, तो चलिए इसको प्रैक्टिकली करके दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे करता हूँ मैं, ठीक है, यहाँ पे मैं लेता हूँ variable a equal five, b equal six. यहाँ पे बना लेता हूँ एक लिस्ट, लिस्ट वन इक्वल, यहाँ पे देता हूँ कुछ वैल्यूज, सपोज टेन, फाइव, ट्वेंटी, थर्टी। ठीक है, एंटर करता हूँ। अब यहाँ पे लिखता हूँ ए इन लिस्ट वन, तो ए जो है लिस्ट वन में है या नहीं है, ए की वैल्यू फाइव है तो है, तो आएगा ट्रू। ये देखिए ट्रू आ रहा है। अब मैं लिखता हूँ बी इन लिस्ट वन, तो यहाँ पे आएगा आउटपुट फॉल्स, क्योंकि बी की जो वैल्यू है लिस्ट वन में नहीं है। देखिए यहाँ पे फॉल्स आ रहा है। ओके, अब अगर मैं लिखता हूँ इसको इस तरीके से ए नॉट इन लिस्ट वन, तो आएगा मेरा यहाँ पे फॉल्स, क्योंकि ए जो है लिस्ट वन में है, क्योंकि ए की वैल्यू है फाइव तो लिस्ट वन में है, तो आएगा यहाँ पे फॉल्स। ठीक है, और मैं करता हूँ बी नॉट इन लिस्ट वन, तो आएगा यहाँ पे ट्रू, क्योंकि बी की वैल्यू लिस्ट वन में नहीं है तो इसलिए यहाँ पे ट्रू आएगा। ये देखिए, ठीक है, तो आई होप आप लोगों को Membership Operator भी समझ में आ गए होंगे। तो स्टूडेंट, अब हमने सारे टाइप के ऑपरेटर डिस्कस कर लिए हैं, जितने भी टाइप के ऑपरेटर थे वो सारे हमने डिस्कस कर लिए हैं। आई होप आप लोगों को समझ में आ गए होंगे। तो अब बात करते हैं ऑपरेटर के प्रेसिडेंस की।
तो देखिए Python में एक एक्सप्रेशन में एक से ज़्यादा ऑपरेटर यूज हो सकते हैं, ठीक है। तो जब ऐसी सिचुएशन होती है कि एक एक्सप्रेशन में एक से ज़्यादा ऑपरेटर आ रहे हैं तो Python का इंटरप्रेटर क्या करता है, ये रन टाइम में डिसाइड करता है कि कौन सा ऑपरेटर जो है वो पहले इवेल्युएट होगा और कौन सा बाद में होगा, और ये डिसीजन जो है बेस्ड होता है प्रेसिडेंस एंड Associativity पे, ठीक है। तो चलिए इन दोनों को डिस्कस कर लेते हैं कि प्रेसिडेंस एंड Associativity क्या होती है, ठीक है। तो पहले बात करते हैं प्रेसिडेंस की। तो प्रेसिडेंस का मतलब है ऑपरेटर की प्रायोरिटीज है, मतलब जो ऑपरेटर हैं वो किस प्रायोरिटी में आपके इवेल्युएट होंगे उसी को बोलते हैं प्रेसिडेंस, ठीक है। तो Python में जो Operators होते हैं उनको एक प्रेसिडेंस मिला हुआ होता है और ये प्रेसिडेंस ही डिटरमाइन करता है कि जो ऑपरेटर है वो किस तरीके से इवेल्युएट होगा, ठीक है। तो Python में प्रेसिडेंस के लेवल जो है वो आपके हाई टू लो होते हैं। मतलब क्या है, जिस ऑपरेटर की प्रायोरिटी हाई होगी वो पहले इवेल्युएट होगा। ये फर्स्ट है, यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक हो गई है, ठीक है। तो I hope आप लोगों को प्रेसिडेंस का कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा होगा। मतलब जिस ऑपरेटर की प्रायोरिटी हाई होगी वो पहले इवेल्युएट होगा, जिसकी कम होगी वो बाद में इवेल्युएट होगा, ठीक है। जिस तरीके से आप लोग देखते हैं मैथ्स में बोर्ड मास के रूल होते हैं, बिल्कुल सिमिलर है, ठीक है। प्रायोरिटी के अकॉर्डिंग यहाँ पे ऑपरेटर जो होंगे एक्सप्रेशन में वो इवेल्युएट होंगे। ओके, अब बात करते हैं Associativity की। तो देखिए Associativity क्या होती है। देखिए जब दो ऑपरेटर सेम प्रायोरिटी के होते हैं, मतलब सेम प्रेसिडेंस के दो ऑपरेटर एक ही एक्सप्रेशन में आ जाते हैं, तो वो इवेल्युएट होंगे लेफ्ट टू राइट या फिर right to left based on their level, मतलब उनकी प्रायोरिटी के अकॉर्डिंग लेफ्ट टू राइट या फिर राइट टू लेफ्ट इवेल्युएट होंगे। तो इसी को बोलते हैं Associativity, जो कि बताती है डायरेक्शन ऑफ एग्जीक्यूशन। मतलब क्या है, ये बताएगी कि जो ऑपरेटर हैं वो आपके किस डायरेक्शन में एग्जीक्यूट होंगे, लेफ्ट टू राइट होंगे या राइट टू लेफ्ट होंगे, ठीक है। देखिए इसको एग्जाम्पल की हेल्प से समझ देता हूँ। सपोज कि मैं यहाँ पे लिखता हूँ ए प्लस बी, फिर मैं लिखता हूँ माइनस सी, एंड मैं यहाँ पे लगा देता हूँ मल्टीप्लाई का साइन और लिख देता हूँ डी, ठीक है। तो ये जो एक्सप्रेशन है ये किस तरीके से इवेल्युएट होगा, तो यहाँ पे इवेल्युएशन कैसे होगा, सबसे पहले तो ये इवेल्युएट होगा, सबसे पहले जो है हमारा ये ऑपरेटर इवेल्युएट होगा क्योंकि इसकी जो प्रायोरिटी है वो सबसे हाई है, ठीक है। उसके बाद में प्लस एंड माइनस इवेल्युएट होंगे, लेकिन प्लस एंड माइनस की जो प्रायोरिटी होती है वो दोनों की सेम होती है, तो ये किस तरीके से इवेल्युएट होंगे तो ये पता करेंगे आप with the help of Associativity. मतलब ये आपको बताएगी किस डायरेक्शन में आपको एग्जीक्यूट करना है, लेफ्ट टू राइट करना है या राइट टू लेफ्ट करना है, ठीक है। तो I hope आप लोगों को Associativity का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। तो चलिए अब बात कर लेते हैं किस किस ऑपरेटर की क्या क्या प्रायोरिटी होती है और किस किस तरीके से वो एग्जीक्यूट होते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे इस टेबल में जो Operators हैं वो दे रखे हैं। तो सबसे जो हाईएस्ट प्रायोरिटी होती है वो होती है हमारी पैरेंथेसिस की, ठीक है।
इसके बाद में एक्सपोनेंट ऑपरेटर की होती है, फिर प्लस माइनस जो यूनरी ऑपरेटर होते हैं उनकी होती है, मतलब प्लस माइनस जो सिंगल ऑपरेंड के साथ में होगा उसकी प्रायोरिटी हाई होगी, ठीक है। इसके बाद में फोर्थ नंबर पर जो प्रायोरिटी होती है वो होती है multiply, division, floor division and modulus की। देन आते हैं आपके प्लस माइनस एंड इसके बाद में आते हैं रिलेशनल ऑपरेटर और लास्ट नंबर पे आते हैं लॉजिकल ऑपरेटर। तो किसी एक्सप्रेशन में ये सारे ऑपरेटर दे रखे हैं, अगर आपके लॉजिकल ऑपरेटर उसमें दे रखे हैं तो लॉजिकल ऑपरेटर को सबसे बाद में इवैल्यूएट करेंगे। सबसे पहले आप पैरेंथेसिस को इवैल्यूएट करेंगे, उसके बाद में इसको करेंगे, फिर इसको करेंगे, फिर इसको करेंगे, इस तरीके से ऑर्डर में आप इवैल्यूएट करेंगे। ओके, तो यहाँ पे देखिए ये चीज़ दे रखी है कि जो हायर प्रेसिडेंस के ऑपरेटर होंगे वो पहले इवैल्यूएट होंगे लोअर प्रेसिडेंस के ऑपरेटर से, ठीक है। और एक चीज़ और ध्यान रखिए यहाँ पे, अगर दो ऑपरेटर सेम प्रायोरिटी के आते हैं तो वो किस तरीके से एग्जीक्यूट होंगे, वो इस तरीके से एग्जीक्यूट होंगे, जो भी ऑपरेटर आपका एक्सप्रेशन में पहले आ रहा होगा वो पहले इवेल्युएट होगा, ठीक है। सपोज कि यहाँ पे मैं लिखता हूँ, देखिए A plus B minus C into D, ठीक है। तो सबसे पहले ये इवेल्युएट होगा, उसके बाद में देखिए इन दोनों की प्रायोरिटी सेम है, तो जो ऑपरेटर पहले आ रहा है वो पहले इवेल्युएट होगा, पहले आ रहा है प्लस तो प्लस हो जाएगा, उसके बाद में माइनस हो जाएगा। मतलब जो भी ऑपरेटर आपका पहले आएगा सेम प्रायोरिटी में वो पहले इवेल्युएट हो जाएगा, जो बाद में आएगा वो बाद में होगा। ओके, तो आई होप आप लोगों को इतनी चीज़ समझ में आ गई होगी। तो चलिए इसको एग्जाम्पल की हेल्प से और क्लियरली समझ लेते हैं। देखिए यहाँ पे कुछ एक्सप्रेशन ले रखे हैं मैंने, एक एक्सप्रेशन ये है, एक एक्सप्रेशन ये है और एक एक्सप्रेशन ये है, ठीक है। तो ये किस किस तरीके से इवेल्युएट होंगे देखिए, यहाँ पे देखिए सबसे हाईएस्ट प्रायोरिटी किसकी है, यहाँ पे सबसे हाईएस्ट प्रायोरिटी मल्टीप्लाई की। तो देखिए सबसे पहले मल्टीप्लिकेशन हुई है, सबसे पहले मल्टीप्लिकेशन वाला पार्ट सॉल्व हुआ है, ठीक है। उसके बाद में हाईएस्ट प्रायोरिटी है डिवीजन की, तो उसके बाद में देखिए डिवीजन हुआ है। ओके, इसके बाद में यहाँ पे देखिए प्लस एंड माइनस दोनों की प्रायोरिटी सेम है, लेकिन मैंने आपको बताया था जो भी ऑपरेटर पहले आ रहा होता है वो पहले इवेल्युएट होता है। तो यहाँ पे पहले इवेल्युएट हो रहा है प्लस, ठीक है, उसके बाद हो रहा है इवेल्युएट माइनस, ठीक है, उसके बाद हमारा ये फाइनल आउटपुट आ गया है। तो इस तरीके से ये इवेल्युएशन होगा Operators का। अब बात करते हैं इस वाले की। देखिए तो यहाँ पे देखिए सबसे हाईएस्ट प्रायोरिटी किसकी है, आपकी हाईएस्ट प्रायोरिटी है यहाँ पे पैरेंथेसिस की। ये जो पार्ट है वो सबसे पहले सॉल्व होगा, तो यहाँ पे देखिए ये इवेल्युएट सबसे पहले हो गया है। ओके, इसके बाद में मल्टीप्लिकेशन होगा, तो मल्टीप्लिकेशन हो रहा है फिफ्टीन इंटू फोर, तो आपका सिक्सटी हो गया, ठीक है। इसके बाद हाईएस्ट प्रायोरिटी है डिवीजन की, तो यहाँ पे देखिए डिवाइड हो रहा है, तो ये आ गया आपका आउटपुट। एंड सबसे लास्ट में सब्ट्रैक्शन हो रहा है, तो फाइनल आउटपुट आपका ये आ गया सब्ट्रैक्शन होने के बाद। ओके, अब बात करते हैं इसकी। तो इसमें देखिए सबसे हाईएस्ट प्रायोरिटी किसकी है, ये वाले पार्ट की है, तो ये पार्ट सबसे पहले सॉल्व होगा, तो यहाँ पे देखिए आ गया है टू। ओके, इसके बाद में हाईएस्ट प्रायोरिटी किसकी है, मल्टीप्लिकेशन की है, तो यहाँ पे देखिए मल्टीप्लिकेशन हो गई है। इसके बाद में डिवीजन की है, तो यहाँ पे देखिए डिवीजन हो गया है। एंड लास्ट में आपका हुआ है माइनस, जो कि सब्ट्रैक्शन ऑपरेटर है, वो सबसे लास्ट में इवेल्युएट हुआ है, तो हमारा फाइनल आंसर आ गया है नाइन। ओके, तो आई होप आप लोगों को Precedence of Operator का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। तो स्टूडेंट अब आपका ये चैप्टर फिनिश हो गया है। जितने भी टॉपिक्स चैप्टर में थे वो सारे मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिए। अगर आपका किसी भी टॉपिक के रिगार्डिंग कोई भी डाउट रहा तो आप लोग कमेंट कर देना, मैं आपका डाउट क्लियर कर दूंगा। सो स्टूडेंट आज की इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट चैप्टर को, जो कि होगा हमारा चैप्टर नंबर 9।
और 9 चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले मैं कोशिश करूंगा कि आपके लिए एक वीडियो जो है क्वेश्चन आंसर की बना दूं, जिसमें कि मैं आपको प्रोग्रामिंग से रिलेटेड क्वेश्चन किस तरीके से करते हैं वो आपको समझा दूं कि किस किस तरीके से आप प्रोग्राम बना सकते हैं। तो मैं कोशिश करूंगा एक वीडियो जो है डेडिकेटेड आपके लिए प्रोग्राम्स पे बेस्ड बना दूं, जिसमें कि मैं डिफरेंट टाइप के प्रोग्राम्स को आपको बना के दिखा दूंगा। Okay,
So student that's it for this video, thanks for watching.